हम khesari lal yadav सबके गोड़ छू के गोड़ लगतनी।
नमस्कार दोस्तों दोस्तों आपसे बता दें khesari lal yadav अभी अभी लाइव आकर दोस्तों बहुत बड़ा कदम उठाए हैं और आयांश बाबू को बचाने के लिए दोस्तों क्या बोले हैं दोस्तों, आइए आपको लाइव वीडियो में सुनाते हैं, सुनिए इनका लाइव वीडियो।
हम khesari lal yadav सबके गोड़ छू के गोड़ लगतनी। आज बड़ी दुख के साथ लाइव आइल बनी हम, और ऐसे जे काफ़ी दिन से आज थोड़ा सा छुट्टी मिलल हमके शूटिंग से, क्योंकि संडे के जी या कोनो काम ना होला, हैदराबाद में छुट्टी रहेला। बस आयांश खातिर हम आइल बनी कि जितना से जितना हो सके वो सब मदद करियो बच्चा के, ताकि वो बच्चा जल्दी से ठीक होके हमनी के बीच में खेलल शुरू कर दे। और हम एक खातिर लाइव आइल बनी कि हम जितना कंपनी के गाना दिहिले आ देतानी, सबसे रिक्वेस्ट ये बा कि वो लोग हमार पेमेंट कम कर दी चाहे मत दी, लेकिन वो गाना के पैसा आयांश के खाता में डाल दी, उनका पापा के खाता में डाली, ताकि वो लड़का के ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके। ऐसे जे एक बात के खुशी भी बा हमके कि जौन आज तक ले कलाकार बंधु से आज तक ले केहू मदद ना करत ला, कोनो भी आपदा में केहू कहीं ना जाता ला, लेकिन आज अपना कलाकारन पर गर्व होता हमके, कलाकारन पर खुशी भी होता कि हर कलाकार आज कुछ कलाकार, हर कलाकार तो नहीं जा पावत, लेकिन जे भी फ्री बा, जे बिहार में बा, हमहूँ रहती तो हमहूँ जैती, लेकिन हमारा टीम से जितना भी हो सकता हम मदद करावे के कोशिश करत तनी, मदद करत भी बानी। लेकिन हम चाहतनी कि हमार कंपनी नहीं हो तो पच्चीस से तीस गो कंपनी बा, वो कंपनी से रिक्वेस्ट करतनी कि आप हमें गाना का पैसा दीजिए मत दीजिए, लेकिन उस बच्चे का मदद करिए, ताकि वो हमारे बच्चे, हमारा घर का बच्चा है, हमारे बिहार का बच्चा है और हमारा दायित्व बनता है, हमारे भोजपुरी समाज का बच्चा है वो, तो हमारा दायित्व बनता है कि उसका मदद करें उस बच्चे को। अगर हम इतने बिहारी होकर, इतने भोजपुरी भाषा होकर अगर उस बच्चे को नहीं बचाए तो कोई मतलब नहीं। इसलिए मैं चाहता हूँ, और मैं कुछ कलाकार बंधु अपने जो भाई हैं उनको भी ढेर सारा शुभकामना देना चाहता हूँ को इस मुहिम को चलाए वो और इस हद तक लेकर गए कि आज सब लोग मदद कर रहे हैं। उस मीडिया कर्म प्रभारी, मीडिया के जितने भी प्रभारी हैं, जो लोग इस जागरूकता को फैलाए हैं, मैं उनका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आपने एक ऐसा मुहिम छेड़ा कि हम तक बातें पहुंची, बहुत सारे ऐसे लोगों तक वो बातें पहुंची और उस बच्चे का मदद हो रहा है। और मैं फिर से एक बार कह रहा हूं अपने कंपनी मालिकों से कि आप लोग प्लीज़ उस बच्चे का मदद करिए, क्योंकि हम सबका बच्चा है वो। आयांश का जो अंश है हमारे सबके अंदर है। और मैं अपने भाइयों से कहना चाहता हूँ जो हमारे संगीत क्षेत्र से जुड़े हुए कि आप कुछ जैसे भी कि आप गाना गा रहे हैं, गाना गाने से वो बच्चा नहीं बचेगा, हमें उसका मदद करना पड़ेगा। कि गाना गा रहे हैं, इसका पैसा हम सारा यूट्यूब से जो आएगा वो पैसा हम उस बच्चे के मदद के लिए देंगे। जी नहीं, उस अब छः महीना यूट्यूब के बाद पैसा आई तब न्योता के आटा वाला काम बाकी न्योता के आटा आई तो पूरी पाकी तो लिहित लोग खाई, तो छः महीना तक बच्चा वेट नहीं करेगा, क्योंकि उसकी बीमारी बहुत भयंकर भयानक है, बहुत हल्की नहीं है कि वो छः महीना बर्दाश्त कर पाएगा। तो आप वो गाना ना गा के आप कोई लोकगीत गाइए, देवी गीत गाइए, छठ गाइए, जो भी गाइए, गा के आप कंपनी को बेच कर उस पेमेंट को डोनेट कर दीजिए उस बच्चे के लिए, उस बच्चे का हेल्प हो जाएगा। तो तुरंत हेल्प की ज़रूरत है हमें, गाना गा के छः महीना वेट तो कोई नहीं करेगा ना। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि ये घड़ी जो है हम सबको एकजुट होके, और बड़ी खुशी हो रही है कलाकार बंधुओं से, मुझे बहुत सच में बहुत खुशी हो रही है कि हमारे शुरुआत में आप लोगों ने इतना मदद तो नहीं किया था, लेकिन आज हर आदमी उस मदद के तरफ जा रहा है। ये बड़ी अच्छी बात है कि विचारधारा बदल रहे हैं समाज के, और सबको बदलना चाहिए। मेरे कहने का मतलब कि हम सबका दायित्व बनता है, ये कलाकार बंधु हो चाहे जो भी हो, वो बनता भी है जनता के आशीर्वाद और प्यार से। और उसी जनता में से वो एक बच्चा है हमारा कि उसके माँ बाप ने भी हमें कभी प्यार दिया है, देते हैं, तो हमारा भी दायित्व बनता है कि उसके दुख और सुख में साथ रहें हम। तो इसलिए मैं चाहता हूँ कलाकार बंधु से खास कर के कि गाना गा के नहीं, गाना गा के बेचिए ना आप। आप का लाख लाख रुपए में, दो लाख में बेचते हैं, तीन लाख में बेचते हैं, या पाँच लाख या दस, जितने में बेचते हैं आप, आप वो बेचकर तुरंत उसके वो डोनेट करिए, तुरंत उस बच्चे के लिए हेल्प करिए, ताकि उस बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके। तो मेरी मेरी प्रयास है, मेरी टीम शुरू दिन से लगी हुई है खेसारी फाउंडेशन के तरफ से जो भी मदद हो रहा है। लेकिन मैं फिर से एक बार कह रहा हूँ अपने कंपनी मालिकों से जिनके पास मेरा गाना जाता है, आप मुझे पैसा दीजिए मत दीजिए, लेकिन प्लीज़ उस बच्चे का मदद जितना हो सके आप एक गाना मेरे तरफ से लीजिए फ्री, बट वो पैसे उस बच्चे के लिए करिए ताकि उस बच्चे का ज़्यादा से ज़्यादा मदद हो सके। हमारा तो दस मिनट का मेहनत है, लेकिन मुझे लगता है कि उसके जीवन बहुत बड़े हैं। तो और मीडिया प्रभारी जितने इस मुहिम को आगे बढ़ा रहे हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप जितना से जितना हो सके उस बच्चे की मदद के लिए आप अपने इस जागरूकता को जारी रखिए।
और ताकि लोगों तक ये चीज़ें पहुंच जाए और कुछ मदद हो सके सबके हाथ। और हम सबका दायित्व तो बनता है, हम इतने सारे लोग हैं और हम चाहें तो क्या एक बच्चा नहीं बच सकता है। एक एक रुपया दान अगर पूरी बिहार करेगी तो शायद उस बच्चे के जीवन के लिए बहुत हो जाएगा। तो मैं चाहता हूं कि पूरे बिहार ही नहीं, जहां भी लोग, यूपी, बिहार, झारखंड, मैं जहां भी मेरे अपने संपर्क के लोग हैं, जो कपेबल हैं, जो कपेबल नहीं भी हैं, जो सौ रुपये का ही क्षमता है उनकी, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ। तो आप सब भी रिक्वेस्ट कर कर और उस बच्चे को बस अपने गोद में खिलाने के लिए, आजीवन भर प्यार करने के लिए उस बच्चे को एक बलिदान दे दीजिए, आप आशीर्वाद के रूप में दे दीजिए। और मैं भीख मांग रहा हूँ आप सबसे कि उस बच्चे का एक चाचा होने के नाते मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि हमसे जो हो सक रहा है मैं कर रहा हूँ, आप थोड़ा थोड़ा करके सब लोग अगर करिएगा तो शायद उस बच्चे का जीवन बन जाएगा। तो प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि उस बच्चे के जीवन के लिए मेरे झोली में भीख डाल दीजिए आप। उस बच्चे के रूप में, उस बच्चे को देखने के बाद लगता है कि वो कितना खिलखिलाता चेहरा है उसका, और उस बच्चे को हम आजीवन देखना चाहते हैं। हम जब तक जिए वो बच्चा हमारे बीच में रहे, हम ना भी जिए तब तक वो बच्चा हमारे बिहार का एक नागरिक बन के, आपका बेटा बन के और आप सबके गोद में खेले। तो प्लीज़ सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप सब, और मीडिया प्रभारी से फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग प्लीज़ इस मुहिम को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए ताकि उस बच्चे का मदद हो सके। कलाकार बंधुओं को फिर से अब धन्यवाद दे रहा हूँ कि आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। ऐसा ही कर, करने की ज़रूरत है हम सबको कि जो हमें बनाया है उसके बीच में हमें जाकर उसका हेल्प करना चाहिए। ये एक बीमारी की बात नहीं है, जिस भी जो भी प्रॉब्लम में हो, हमारे बिहार का नागरिक या यूपी का नागरिक या हमारे भाषा का नागरिक, चाहे वो जिस देश में रहता हो, जिस प्रदेश में रहता हो, हमें उसकी मदद करनी चाहिए। और ये बहुत अच्छा लगा। और खेसारी फाउंडेशन को भी मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ, जिन जो मेरे से जुड़े हुए हैं, खेसारी फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं, कि आप लोग शुरू दिन से बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं इस बच्चे के लिए और करने की ज़रूरत है। ये इस मुहिम को छोड़िए मत, इस मुहिम को चलाते रहिए, इस मुहिम को और आगे तक लेके जाइए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उस बच्चे का मदद हो सके। मैं आज लाइव में किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ तो प्लीज़ आप दुखी मत होइएगा, क्योंकि मैं किसी और माध्यम के लिए लाइव आया हूँ। और किसी दिन हम लोग खुशी मूड से आएंगे तो आप सबको बिल्कुल आप सबका नाम लूँगा, आप सबको प्यार करूँगा। आप सबका प्यार तो हमेशा मुझे मिलता है। तो मैं खेसारी फाउंडेशन को दिल से धन्यवाद भी देना चाहता हूँ कि खेसारी नाम ज़रूर है, लेकिन उस फाउंडेशन में बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं जो कि शुरू डे से इस कार्य को कर रहे हैं। तो आप लोग बधाई के पात्र हैं। और जो भी फाउंडेशन है, मैं सबको कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी प्लीज़ इस बच्चे के हेल्प के लिए जो कर सकते हैं प्लीज़ करिए।
Love you all, thank you. Media प्रभारी को दिल से थैंक यू कि आप लोगों ने इतना सपोर्ट किया उस बच्चे के लिए और कर भी रहे हैं, और अभी करने की ज़रूरत है। जब तक वो 16 करोड़ नहीं हो जाता है, उस बच्चे को हम वो इंजेक्शन नहीं दिला देते हैं, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। और ये सबका दायित्व है। प्लीज़ आप लोग उस बच्चे के लिए जो हो सकता है करिए। और कंपनी मालिक हमारे जितने भी हैं, प्लीज़ आप सब लोग जो हो सकता है उस बच्चे के लिए करिए। Love you all, thank you so much.
तो दोस्तों आपको khesari lal yadav का बात अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलिएगा। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर साथ में बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि कोई भी खबर आपको देखने एवं सुनने को सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद।